अब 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 देखिए सीटी पीडी टीएप का आपका मेंस एक्जाम का रिजर्ट आया है जो भी कैंडिडेट्स बुलाए गए है जितनी वेकंशी हैं उसका थर्ड टाइम्स बुलाए गए है और आप जो उससे पूचा था मैं आपको बता दे रहा हूं अभी शाहिद कोई आया नहीं है कोई लाइफ नहीं है आपको जो टो कोश्य पूचने आप अभी उनसे पूच सकते हैं मैं आपको बता दे रहा हूं आपको क्या क्या चीज़ें करनी हैं सेलेक्शन देखिए जो भी आपका हुआ है 21 प्रेसिस पर हुआ है पहले चीज़ तो यह देखिए जो अलग अलग ब्रांज हैं बायो क्रूस्ट्री बायो मैडिकल क्यमेस्ट्री इस पार आका पॉलिवर इलेक्ट्रिकल कि कि एस एटी इलेक्ट्रोनिक्स और मैटलर्जी आका वेकंशी देटी इसके वैकंशी है बायोक्मश्ट्री इच्छा है इसके बाद केमस्ट्री में 45, पॉलिटर में 4, इलेक्ट्रिकल में 30, CSIT में 55, इलेक्ट्रोनिक्स में 70, मेटलर्जिकल में 6, कितने कैंडिडेट्स गुलाए रहे हैं यह आप देख दीजिए, इसमें गुलाए रहे हैं 18 कैंडिडेट्स कि इसके बाद Biomedical बुलाए रहे हैं 12 निटेट, chemistry में 138, polymer में 12, electrical में 93, electronics 166, CSIT में 166, electronics में 208 और metallurgical में 11, तो यह समझें जो जो फिलाए गए गए जो फिलाए गए हैं जो फिलाए गए हैं है afterlor खिले में आप एक सो फीस इंड़ीक से उप्र विए और उसका है एक्सी का 167 किसी का 12148 कि किसी का 150 कि की सिक नमपे कि किसी का 210 तुमिया जिसका जादा जाए पहले 210 वाले को प्लाइब इसके बाद है इस तरह से होगा और अगर आपका सबसे पहले उसको पुलाए जाएगा उसके उपर जितने भी बच्चों ने स्कोर किया उसको पुलाए जाएगा अब जिसने झाल मैं सबसे पहले उसको पुलाए जाएगा उसके बाद योस से कम होगा इसको बुलाए जाएगा और अगर छे है तो अगर तक बात किसी ने है कि इसंदो इसकी बाथ कर लेते हैं ऑज है तो टक इतने हैं यह यह ती मतलब इने सिर्फ तीन केंडिडेट लेने और आए गुलाए कितने हैं इसमें जनरल के पांच केंडिडेट गुलाए जाए ठीक है अब लेने सिर्फ तीन है पहली जीस तो उन पांच मैंसे जिन तीन का स्कोर जादा होगा आपको सबसे पहले ही सब अब करें जाए बाकी बच्चे तो वो आप्टमाटिक कहा निकाले अगर माले जिसके जादा होगा उसको पैसे बुला लिए जाए और जिसका एक मतलत जोटा होगा उसको बाहर करते जाए इस तरह सो आपको स्वेक्शन प्रोसर्स लिस्ट उप्रपोर्मेंट्स का आपको क्य लुए मैं अबिकर नुए अगर भी मिए इसटल्या लिस्ट उप मैंस वैल टीज मैंस एंग गार दूसरी होगाई जोटेज़ जहाता होगा है इन टीज टेंट और कर्फ का मार्चीट और सर्टिफिकट धीका इसके बाद है आपका डिगरी अटिवीय आपको लेकर आनी है और इसके साथ-साथ ऑल स्सक्राइब की मार्चीट्ट सारे स्सक्राइब की मार्चीट इसके बाद आपको लेके जाना है स्टी ओवीजी से रख विलॉंग करता है स्टी इसके लिए आपका तास्ट इसके बाद अगर कोई नौन प्रिमी लेर ओवीजी है तो उसको भी अपना लेकं जाना होगा है मतलब कि आपको ड्रुमेंड डॉकुलिक उटमीर हुग और पूटक्वट्व वर फर्किंग नया है और स्टी इन में च्क ही अगर्वनेंट तो आपको एक स्ट्वiegen बृप्ठटी करता है ब्रूम कता है न को Cris तो यह आपको बस रिटेन में देना होगा तो यह सारी चीज़े और इसमें इसा कुछ नहीं है वाकि जो कुछ भी था और अगर आपको पुछ ना नहीं तो आप हम से पूसकते नहीं तो फिर आप अपसे कमेट पर पूसकते हैं कि अगरे और कुछ नहीं कटाओ वगयर आपको चाहिए तो कटाओ वगयर सब वर्फसाइट पर अबलेबल है वो कि हमने आपको बता दिया सबसे यह लोगा इलेक्ट्रोमिस पर 240 में हुआ सब्सक्राइब नहीं है सिर्फ डॉकुमेंट्स परिफिकेशन और कुछ नहीं है कि आपको पूछा हम से कमेंट करके कि पूछ लेजेगा कि अगर आप